दोस्तों, अगर आप हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट गार्ड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि क्वेश्चन पेपर किस तरह का आएगा। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स देखोगे तो वो भी एक बेटर चॉइस रहेगी। लेकिन दोस्तों, जो क्वेश्चन पेपर्स आप ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं उसे सॉल्व करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे आंसर की वगैरह आपको मिली होती है और वहाँ पे सब कुछ आप देख सकते हैं कि इसका आंसर ये होगा, इसका आंसर वो होगा। असली मज़ा तब आता है दोस्तों जब आप एक नया पेपर सॉल्व खुद करते हो। तो ऐसे में टेस्ट सीरीज़ जो है इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है आज के टाइम में, क्योंकि कंपटीशन जो है ये बिल्कुल हाई लेवल पर है, चरम सीमा पर है। अगर एक स्टूडेंट की मैं बात करूं तो वो एवरेज 10 से 15 घंटे स्टडी में लगा रहा है। तो कंपटीशन आप एक आइडिया सा ले सकते हैं। अगर एक मार्क, एक अंक आपको कम है तो आप हजारों लाखों स्टूडेंट से पीछे छूट जाएंगे। तो टेस्ट सीरीज जरूर लगाइए। तो आज हम मॉडल क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे पिचासी। बिल्कुल ऐसा ही question paper same to same आपको देखने को मिलेगा। और ये क्वेश्चन पेपर्स हमने कैसे तैयार किए हैं, पिछले पाँच से दस सालों के जो फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम्स हुए हैं उनको एनालाइज किया है, उनका लेवल क्या रहता है, बल्कि उससे थोड़ा सा हाई लेवल हमने रखा है क्योंकि competition day by day increase हो रहा है। तो आप सोल्व करना इस वीडियो को पॉज करके हर एक क्वेश्चन को, मैं आपको बताता जाऊंगा आंसर हर एक क्वेश्चन के बाद। तो आपने ये देखना है कि आपको कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं। टोटल पिचासी क्वेश्चंस होंगे और लास्ट में कट ऑफ बताई जाएगी आपको कि अगर इससे ज़्यादा आपने स्कोर किया है तो समझ लो कि आपकी सिलेक्शन पक्की है इस बार। तो चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम। और पीडीएफ फाइल कहाँ मिलेगी ये भी आपको बाद में बता दिया जाएगा वीडियो के लास्ट में, तो जुड़े रहो, हर एक क्वेश्चन को सोल्व करते रहो और आंसर देखते रहो। एक जूल जो होता है ये कितने के बराबर होता है, तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। मैं फटाफट इसको सोल्व करूंगा दोस्तों, क्योंकि बड़ा वीडियो होगा तो सोल्व करने में फिर बाद में अपलोड करने में परेशानी होगी। तो एक जूल जो होता है ये किसके बराबर होता है, ये दोस्तों two point three nine into ten raise power minus four kilo calories. तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a green house gas. ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इनमें से ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? सही आंसर होगा नाइट्रस ऑक्साइड्स। केमिकल फॉर्मूलेज जरूर आते हैं, अच्छे से पढ़ के जाना। Chemical formula of ammonium nitride, ammonium nitride का केमिकल फॉर्मूला दोस्तों एन एच फोर और पूरे का थ्री और साथ में एन सिंगल।
तो सी ऑप्शन इसका सही होगा। दोस्तों क्वेश्चंस को देख के आपको पता चल रहा होगा कि साइंस के क्वेश्चंस जो हैं काफ़ी पूछे जाते हैं। तो फॉरेस्ट गार्ड जो है ये साइंस के ऊपर ही डिपेंड करता है ज़्यादातर। जो एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी है यहाँ से क्वेश्चंस आएंगे और साइंस के क्वेश्चंस आएंगे काफ़ी ज़्यादा, तो पढ़ के जाना अच्छे से। और जो आप कह सकते हैं फॉरेस्ट्री जो होती है वानिकी, उस रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं। Monomers use to prepare artificial fibre Dacron is, कृत्रिम रेशा डेक्रोन बनाने में प्रयुक्त एकलक है। तो इसको हम बोलते हैं इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरेफ्थैलिक एसिड। इन दोनों चीज़ों से, इन दोनों मोनोमर से हम आर्टिफिशियल फाइबर डेक्रोन बनाते हैं। तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए नया हो सकता है। जो क्वेश्चंस नए होते हैं उनको ध्यान से देखा करो। उसके बाद दोस्तों एंटासिड सब्सटेंस जो है जो यूज़ किया जाता है ट्रीटमेंट किसका, एसिडिटी जो हमारे पेट में होती है, अमाशय की अम्लता का उपचार करने के लिए प्रयुक्त प्रति अम्ल है। तो ये एंटा एसिड जो है इसको हम बोलते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जो मैग्नीशिया है उसका मिल्क। तो सी ऑप्शन इसका सही है। आशा करता हूं आप खुद अटेम्प्ट कर रहे होंगे हर एक क्वेश्चन को, वीडियो को पॉज करके आपको ऐसे ही पता चलेगा कि आपकी तैयारी जो है कितनी है या आपका लेवल क्या है, कहां आप स्टैंड करते हैं। दोस्तों coal containing maximum percentage of carbon is, यानी कि कोयला जो है उसका सबसे शुद्ध रूप कौन सा है, सबसे अच्छा कोयला कौन सा माना जाता है। यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो सही आंसर है इसका एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट आपको मिलेगा जे एंड के में। यह क्वेश्चन आता है बार बार। और कमेंट करके बताना कोयला जो है सबसे ज्यादा किस राज्य में होता है। यह क्वेश्चन कई बार बना है। और जो भी मैं क्वेश्चंस पूछता जाऊंगा, जो मौखिक प्रश्न होंगे उनके भी आंसर्स करना कमेंट बॉक्स में, आपकी काफ़ी इंक्रीज होगा जो नॉलेज है और जो पावर है आपकी। कुछ एक क्वेश्चंस होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, उन्हीं में से ये क्वेश्चन भी है। Who discovered penicillin? Penicillin की खोज किसने की थी? तो ये की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और इसको याद रखने का ट्रिक कैसे होगा दोस्तों, पेन है और पेंसिल, ये दोनों, मतलब मैं ऐसे ट्रिक बता रहा हूँ आपको याद रखने का तरीका। पेन और पेंसिल दोनों हैं, अगर इनको साथ में कंबाइन करना है तो हमें आग की ज़रूरत पड़ेगी, फ्लेम की ज़रूरत पड़ेगी। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग अब आपको ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा ये।
Which of the following physical quantity does not have a fundamental unit? Fundamental unit हर एक क्वांटिटी की होती है, हर एक फिजिकल क्वांटिटी की होती है। जैसे मैं मास की बात करूं, टाइम की बात करूं, लेंथ की बात करूं एंड सो ऑन, और भी काफ़ी सारे फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं, लेकिन फंडामेंटल यूनिट नहीं होती दोस्तों कभी भी मोमेंटम की। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, जो यूनिक चीज़ होगी वही एग्जाम में आएगी, तो डी ऑप्शन इसका सही है। निम्न में से किसे कोशिका का आत्मघाती बैग कहा जाता है? आत्मघाती थैला। Which one of the following is called suicidal bags of cell? Cell जो हैं यहाँ पे जाने के बाद मृत्यु होती है सेल्स की, तो इनको बोला जाता है लाइसोसोम्स। इसका सी ऑप्शन सही है, लाइसोसोम्स को बोला जाता है suicidal bags of cell. What is the function of phloem in plants? पौधों में फ्लोएम जो होता है उसका कार्य क्या है? एक होता है फ्लोएम और एक होता है जाइलम। फो मतलब इसको आप फूड कह लो, तो फ्लोएम का काम है जो फूड है उसको ट्रांसपोर्ट करना, और जाइलम मतलब जो, जो मतलब जल। तो ये दोनों आपको अच्छे से देखने हैं। फ्लोएम का काम है ट्रांसपोर्ट्स फूड और जो जाइलम है ट्रांसपोर्ट्स वाटर। यहाँ से क्वेश्चंस पक्का आते हैं। Heat detectors in human skin are sensitive to wavelengths. आप सभी को पता है आप क्या करते हैं, जैसे कोई गर्म चीज़ आप टच करते हैं तो फटाफट से हमारा दिमाग जो है वो सेंसिटिव हो जाता है और हाथ को फटाफट हटा लेता है। तो ये जो ह्यूमन स्किन होती है इसमें हीट डिटेक्टर्स लगे होते हैं, ठीक है, और दिमाग को वो सिग्नल वगैरह देते हैं आगे से आगे। तो इनकी वेवलेंथ क्या होती है, मतलब किस वेवलेंथ पर ये फटाफट से इनको पता चल जाता है, मतलब इसका क्या रेंज है। दोस्तों 400 एनएम से ज़्यादा अगर वेवलेंथ होगी तो हीट डिटेक्ट नहीं हो पाएगी ह्यूमन स्किन में, यानी कि 400 एनएम से कम ही होती है जो सेंसिटिविटी होती है स्किन की, हीट डिटेक्टर्स जो होते हैं, तो इसका डी ऑप्शन सही होगा। एक किलोवाट एच एक यूनिट है किसकी, एक किलोवाट प्रति घंटा, ये इकाई है दोस्तों इलेक्ट्रिकल एनर्जी की, विद्युत ऊर्जा की, तो सी ऑप्शन सही है। यूनिट्स जरूर पढ़ के जाना, यहाँ से एक क्वेश्चन या फिर एक से भी ज़्यादा क्वेश्चंस पक्के होते हैं।
Next question, when a person talks and other person hears, एक व्यक्ति बोल रहा है दूसरा सुन रहा है, what is vibrating to transmit sound from the speaker to listener. जब कोई व्यक्ति बात करता है और अन्य व्यक्ति सुनता है तो वक्ता से श्रोता तक ध्वनि संचारित होने में किसमें कंपन होता है? तो कंपन होने का जो नॉर्मल काम है वो है वायु के जो अण होते हैं, एयर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं। अगर हवा नहीं है कहीं भी तो आप वहाँ बात नहीं कर सकते। अंतरिक्ष में जाइए, हवा नहीं है वहाँ पे तो आप वहाँ पे बात कर ही नहीं सकते। तो सी ऑप्शन इसका सही होगा। Next question, which of the following is not the result of global warming. इनमें से ग्लोबल वार्मिंग का एक आप कह सकते हैं परिणाम नहीं है। जो ग्लेशियर्स हैं, हिमनद हैं, पिघल रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। Wild life is getting lost, काफ़ी सारे प्राणी जो हैं, प्रजातियां जो हैं विलुप्त हो रही हैं ग्लोबल वार्मिंग के द्वारा। Quality of air is improving, ये बिल्कुल उल्टा है। जब ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो क्वालिटी जो है एयर की वो डिक्रीज हो रही है दोस्तों, इंप्रूव नहीं हो रही। तो यही सही आंसर है क्योंकि यहाँ पे बोला गया था not the result of global warming. The volume of water is increasing rapidly, हिमनद पिघलेंगे, हिमालय पिघलेगा या फिर नॉर्थ पोल पिघलेगा तो जहाँ पानी है, समुद्र है, उनका लेवल भी बढ़ेगा, तो ये भी है, तो सी ऑप्शन सही होगा। दोस्तों ये क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे शोध के बाद, काफ़ी अच्छी रिसर्च के बाद ऐड किए गए हैं। तो अगर आप फैक्ट बेसिस क्वेश्चंस पढ़ते हैं तो वो भी कवर हो जाएंगे और जो एनालिसिस बेसिस क्वेश्चंस हैं वो भी कवर हो जाएंगे। जैसे ये क्वेश्चन जो था ये एनालिसिस बेसिस पर क्वेश्चन था। आप क्या सोचते हैं, आपके दिमाग में क्या चलता है? The process use to separate bacteria from water is, पानी है, पानी में जो बैक्टीरिया होगा दोस्तों उसको अगर निकालना है, कब्बक जो है उसे बाहर निकालना है, तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे? तो फिल्टर का यूज हम करते हैं, फिल्ट्रेशन इसको बोला जाएगा। तो सी ऑप्शन इसका सही है। Next question, which hormone is in our body helps us to adjust stress when we are angry, worried और एम्बेरेस्ड। जब हम क्रोधित, चिंतित और शर्मिंदा होते हैं तो हमारे शरीर में कौन सा हार्मोन तनाव को नियंत्रित करने में मदद करता है? तो ये होता है दोस्तों एड्रेनलिन। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा। जब भी आपको कभी भी गुस्सा आएगा, जब कभी भी आप चिंतित होंगे, शर्मिंदा होंगे, तो उस चीज़ को कंट्रोल तो कोई ना कोई हार्मोन करेगा ही करेगा। अदरवाइज जैसे सपोज करो आपको गुस्सा आया और उसको कंट्रोल ना किया जाए तो आप तो फट जाएंगे। तो ऑब्वियसली नियंत्रण करने के लिए हार्मोन भगवान ने हमारे अंदर डाला हुआ है, इसको एड्रेनलिन बोलते हैं। तो ये याद रखना, डी ऑप्शन सही है।
और हार्मोन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से जरूर क्वेश्चंस आते हैं। Which one of the following is not an electromagnetic wave? Electromagnetic waves कौन कौन सी होती हैं जो नॉर्मली हम कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं? माइक्रोवेव हो गया, उसके बाद इंफ्रारेड हो गया, एक्सरेज हो गया। लेकिन दोस्तों अल्ट्रासोनिक जो वेव्स हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स नहीं हैं। और ये जो चमगादड़ होता है ये अल्ट्रासोनिक वेव्स का ही यूज़ करता है अपने भोजन के लिए। तो यहाँ पे ये भी याद रख लेना, सही आंसर होगा बी ऑप्शन, अल्ट्रासोनिक, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स नहीं होती। अब मैंने ऊपर आपको बोला था कि इकाइयाँ पढ़ लेना, इकाइयाँ महत्वपूर्ण होती हैं, यूनिट्स। डेसिबल भी एक यूनिट है, इकाई है किसकी? तो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, सोल्व करो वीडियो को पॉज करके। दोस्तों डेसिबल जो है, अगर आपको साउंड लेवल मेजर करना हो तो उसके काम आता है डेसिबल, यानी कि जो नॉइज होता है वो देखना हो तो डेसिबल का यूज होता है। तो अच्छे से देख लो, बी ऑप्शन सही है। टेंथ क्लास में अगर आपने साइंस पढ़ी है तो उसमें किरचॉफ्स करंट लॉ आता था एक, तो ये किसके ऊपर बेस होता है, किसकी कंजर्वेशन के ऊपर ये बेस्ड है? किरचॉफ धारा नियम किसके संरक्षण पर आधारित है? तो इसका जो सही आंसर होगा, जो चार्ज होता है उसके ऊपर किरचॉफ्स करंट लॉ काम करता है, तो इसका बी ऑप्शन सही है। एसआई यूनिट अगेन क्वेश्चन है ये, हीट की, हीट की एसआई यूनिट, तो ये होती है दोस्तों हमेशा जूल, तो सी ऑप्शन इसका सही है। एक एंगस्ट्रोम जो है किसके बराबर होता है? तो एक एंगस्ट्रोम जो है ten raise power minus four micron के बराबर होता है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है सही होगा, एक angstrom ten raise power minus four micron. The speed of sound wave is maximum in, अब ध्यान देना, साउंड जो है, जो वैक्यूम है उसमें जीरो होती है हमेशा, और लाइट जो है सबसे फास्ट होती है वैक्यूम में, यहाँ कंफ्यूजन होती है। और जब हम साउंड की बात करते हैं मैक्सिमम होती है किसमें, जो सॉलिड्स होते हैं, लेकिन सॉलिड्स में सबसे ज़्यादा स्टील में होती है, यह याद रख लेना, बी ऑप्शन। और साउंड जो है सबसे कम कहाँ पे होगी, बेसिकली जो वायु है वहाँ पे, गैसेस जो होती हैं, तो यहाँ से क्वेश्चंस हमेशा बनते हैं। Next question, which is the aquatic bryophyte, जलीय ब्रायोफाइट कौन सा है? ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है। तो ये होता है रिक्सिया फ्लूटेंस, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा। और साइंस वगैरह के क्वेश्चन सारे के सारे आपको अच्छे से देखने हैं एक बार तो जरूर पढ़ लेना, चाहे टफ हो चाहे इजी।
Which of the following is total stem parasite? पूर्ण स्तंभ परजीवी कौन सा है? परजीवी वो होते हैं जो दूसरों के ऊपर निर्भर होते हैं अपना भोजन वगैरह बनाने में। तो ये जो कस्क्यूटा है, अमरबेल जो है, ये तो काफ़ी इजी है, आप अपने घरों के आसपास देखना, कोई पेड़ होगा उसके ऊपर जो बेल काफ़ी फैली होगी, एक टाइम आता है वो उसको ही सुखा देती है, तो वो क्या होता है, टोटल स्टेम पैरासाइट कस्क्यूटा। तो इसका डी ऑप्शन सही है। Which colourless gas turns lead acetate paper black? कौन सी रंगहीन गैस लेड एसीटेट पेपर को काला कर देती है? तो काला करने का जो काम होता है ये एच टू एस का होता है। तो ये गैस जो है ये दोस्तों लेड एसीटेट पेपर को ब्लैक कर देती है, H two S. Which among the following forms the template for protein synthesis? जो प्रोटीन सिंथेसिस होती है उसके लिए टेम्पलेट जो है कौन बनाता है? प्रकाश संश्लेषण इसको आप बोल सकते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस जो है इसको प्रोटीन संश्लेषण बोल सकते हैं। तो इसके लिए जो टेम्पलेट बनाता है दोस्तों वो होता है एम आर एन ए। तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। अच्छा, क्या आप में से कोई कमेंट करके आर एन ए की फुल फॉर्म बता सकता है? क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आता है और जैसे कोविड नाइन्टीन जो है ये चर्चा में है तो आर एन ए और भी ज़्यादा चर्चा में है, तो बताइएगा ज़रूर आर एन ए की फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों साइंस सेक्शन हमने कवर कर लिया, लगभग 25-30 क्वेश्चंस तो साइंस के भी मिल जाएंगे आपको फॉरेस्ट गार्ड में। उसके बाद हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, कुछ एक रीजनिंग के क्वेश्चंस और जीके के क्वेश्चंस, तो सब कुछ आएगा ये। और टेस्ट सीरीज़ हमने लॉन्च कर दी है फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के लिए। तो ये टेस्ट सीरीज़ जो रहेगी इसमें 10 टेस्ट रहेंगे और ये पिछले 5 से 10 सालों के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं उनके बेसिस पर तैयार किए गए हैं और इनका लेवल ठीक ठाक रखा है। आपने क्वेश्चंस तो देखे ही होंगे ऊपर, तो इनको सोल्व करिएगा सिंपली। जब आप एग्जाम में अपीयर होने वाले होंगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी क्या है, कहाँ कहाँ आप वीक हैं, किस सब्जेक्ट में वीक हैं एंड सो ऑन। और ये जो टेस्ट सीरीज होगी इसके साथ आपको क्वेश्चन पेपर्स पिछले 5 से 10 सालों के फ्री मिलेंगे। तो दोस्तों इसका प्राइस जो है नॉर्मली नौ सौ निन्यानवे रुपये होता है, लेकिन ऑफर चल रहा है। अगर आप कुछ ही समय में इनको परचेज करते हैं तो ये दोस्तों आपको तीन सौ निन्यानवे रुपये में पड़ जाएंगे। अगर आप लेट इसके लिए इंक्वायरी करते हैं, लेट परचेज करते हैं, तो फिर आपको लेट फीस जो है वो देनी पड़ेगी। तो जितना जल्दी हो सके इसको परचेज़ कर लेना, क्योंकि फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स जो होंगे जो परचेज़ करेंगे इस टेस्ट सीरीज़ को, उनके लिए तीन सौ निन्यानवे फीस रहेगी और बाकी जो होंगे उसके बाद आएंगे उनको फीस ज़्यादा पे करनी पड़ेगी। तो व्हाट्सएप कर लेना, व्हाट्सएप नंबर यहाँ पे दिया गया है और कोई भी डाउट्स, क्वेरीज, क्वेश्चंस हों तो वो भी आप यहाँ पे पूछ सकते हैं मैसेज करके।
तो अब हिंदी सेक्शन में आते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये देखना है कि 26 क्वेश्चंस जो साइंस के थे उसमें से आपका कितना स्कोर रहा। 26 में से अगर 10 और 15 के बीच में आप हैं तो इसका मतलब ये है कि आपको अच्छे से मेहनत करनी पड़ेगी। आपका एग्जाम्स जो है ये फॉरेस्ट गार्ड वाला आसानी से क्रैक हो जाएगा। अगर 20 से ऊपर आपका स्कोर है तो मैं गारंटी दे सकता हूं कि आपका 100% ये एग्जाम क्रैक होगा। अगर 10 से नीचे आपका स्कोर है तो दोस्तों अभी भी आपके पास टाइम है, पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आप पढ़ते नहीं हैं। उन्नति का विलोम शब्द है। उन्नति क्या होती है दोस्तों? ऊपर जाना किसी भी फील्ड में। अवनति जो है नीचे आना किसी भी फील्ड में। तो बी ऑप्शन सही है। निम्न में से तद्भव शब्द है। तद्भव शब्द होते कौन से हैं? तत्सम शब्दों से बनाए हुए हिंदी भाषा में शब्द जो हैं तद्भव होते हैं। यमुना संस्कृत शब्द और जमुना ये हिंदी में बनाया गया है संस्कृत से, तो तद्भव हो गया ये। बाकी नापित, रश्मि, कपाट ये तद्भव शब्द नहीं है। अब दोस्तों प्रत्यय और उपसर्ग जरूर पढ़ना, यहां से जरूर क्वेश्चंस आएंगे। अनुकरणीय शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय है। अनु ये आ गया उपसर्ग और य लास्ट में जोड़ा गया है, ये आ गया प्रत्यय। एक ईओ प्रत्यय होता है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है यहाँ पे आपको मिल जाएगा अनु और ईओ, ए ऑप्शन सही होगा। श्याम पुस्तक पढ़ता है वाक्य में वाच्य का कौन सा रूप है? वाच्य जो है आपको पता है कर्मवाच्य, कर्तृवाच्य एंड सो ऑन। तो श्याम यहाँ पे करता है तो ये पुस्तक पढ़ रहा है, कर्म कर रहा है, तो कर्तृवाच्य। परिश्रम के बाद विश्राम आवश्यक है, वाक्यों के लिए उपयुक्त लोकोक्ति है। लोकोक्ति और मुहावरे जरूर पढ़ के जाना। तो दांतों तले उंगली दबाना ये नहीं होगा। आज काज महाकाज, बाह गहे की लाज, लेकिन दोस्तों ये थका ऊंट सराय ताकत है। इसका मतलब है कि परिश्रम के बाद विश्राम आवश्यक है। अगर आप परिश्रम करते हैं तो विश्राम अवश्य करिए। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा। निम्न में से परलोक शब्द में उपसर्ग है, तो लोक तो यहाँ पे एक महत्वपूर्ण शब्द आ रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे पर जो है ये उपसर्ग लगाया गया है क्योंकि ये आगे जोड़ा गया है इस शब्द के, मूल शब्द के, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा।
श ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? श जब आप बोलेंगे आपकी जीभा जो है सेंटर से टच करेगी आपके तालु को। तालु कौन सा होता है? सपोज करो ये दांत हैं, ये खुरदरा भाग होता है, इसको मूर्धा बोलते हैं, और ये वाला हिस्सा जो है बिल्कुल ऊपर जीभा के, इसको तालु बोलते हैं। तो सी ऑप्शन सही होगा। मोर शब्द का तत्सम शब्द क्या होगा? दोस्तों तत्सम मतलब संस्कृत, और संस्कृत में मोर को क्या बोलते हैं? मयूर बोलते हैं। तो बी ऑप्शन सही है। वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो अभ्यारण्य, भ आधा नहीं होता, आ नहीं होता यहाँ पे, ये तो आ रिमूव हो गए, ये तीन ऑप्शंस रिमूव हो गए। अभ्यारण्य, भ इसमें पूरा होता है, ये याद रखना, और अ जो है ये अ अनार होता है, आ आम नहीं होता कभी भी। डी ऑप्शन सही है। यह नई साड़ी, वाक्य में नई शब्द है। साड़ी क्या है? साड़ी संज्ञा है, और संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं शब्द, उन्हें विशेषण बोलते हैं। नई जो है ये विशेषता बता रही है साड़ी की, तो ऑब्वियसली ये क्या है? विशेषण है। ग्रीवा होती है दोस्तों गर्दन, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो तो उसके लिए एक शब्द हम क्या इस्तेमाल करते हैं? तो बाली का भाई कौन था? सुग्रीव, उसकी गर्दन सुंदर थी, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा। रामायण की बात कर रहा था मैं। निम्न में गजारूढ़ शब्द में समास है, तो इसमें दोस्तों विभक्तियां इस्तेमाल होती हैं या फिर कारक जो भी हैं तो वो तत्पुरुष समास होते हैं, तो सी ऑप्शन सही होगा। अब इंग्लिश जो है स्टार्ट हो चुकी है, तो अब यहाँ पे आप देखिए जो हमने हिंदी के प्रश्न डिस्कस किए उसमें से आपको कितने क्वेश्चंस आ रहे थे और कितने नहीं, तो इससे आपको ये पता चलेगा कि हिंदी सब्जेक्ट आपका कैसा है। संस्कृत जो आपने तत्सम तद्भव पढ़े उनमें से क्वेश्चंस बन रहे हैं आपके या नहीं बन रहे हैं एंड सो ऑन। तो ये भी एक एनालिसिस वाला सब्जेक्ट है, तो इसको भी देखना। अब इंग्लिश हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो हर एक क्वेश्चन को खुद अटेम्प्ट करना। Read the sentence carefully and choose the part which has error. Error देखना है हमें। तो एक सेंटेंस है एम्फीबियंस। एम्फीबियंस कौन से होते हैं? जो पानी में भी रह सकते हैं और ज़मीन के ऊपर भी। तो बेसिकली जैसे हम बात करते हैं रेप्टाइल्स जो होते हैं, मगरमच्छ हो गया and so on. Amphibians are those organisms that can live both in water and land. तो वाटर में तो इन हो सकता है दोस्तों, क्योंकि पानी में रहते हैं, ऑन लैंड होता है हमेशा, तो यहाँ एरर है, सी ऑप्शन सही है। फिल इन द ब्लैंक करना है। Dash colour in your eye, हुज नहीं होगा, पोजेशन है ये। हुम नहीं होगा, पोजेशन है। हाउ, हाउ जब हम बोलते हैं हाउ तो इसका मतलब होता है उसका कारण। What, what मतलब क्या, आपकी आंखों में कौन सा रंग है, तो व्हाट यहाँ पे सही होगा। वॉइस को अच्छे से पढ़ के जाना, एक्टिव पैसिव, यहाँ से क्वेश्चंस आएंगे। Who created this beautiful dress piece, subjects objects objects subjects, बस ऐसे ही चेंज करते हैं। और वर्ब जो है उसकी थर्ड फॉर्म और उसके आगे जो है is am are, was were, has have, ये सब कुछ आता है। तो यहाँ पे ब्यूटीफुल ड्रेस पीस ये बन गया सब्जेक्ट क्योंकि ये ऑब्जेक्ट था। This beautiful और दिस जो है ये कुछ एक ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनकी चेंजिंग नहीं होती, तो दिस का चेंज हम नहीं करते। दिस ब्यूटीफुल ड्रेस पीस, और क्रिएटेड मतलब यहाँ पे सेकंड वर्ब आ रही है तो ऑब्वियसली ये पास्ट टेंस है, सिंपल पास्ट, तो बाज यहाँ पे आएगा। और created third form by whom, और हु जो है ये हुम में कन्वर्ट होता है हमेशा, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो डी ऑप्शन सही है। Pick out the sentence which has the same meaning as the following. India is the largest democracy in the world. तो यहाँ पे बेसिकली हमने सुपरलेटिव डिग्री यूज़ की हुई है इस एडजेक्टिव की, लार्जेस्ट डेमोक्रेसी। तो अब इसको हमें कंपैरेटिव डिग्री में कन्वर्ट करना है तो दो चीज़ों का कंपैरिजन करना पड़ेगा। एक तरफ भारत को रखेंगे, एक तरफ दूरी पूरी दूसरी दुनिया जो है उसको रखेंगे। तो ए ऑप्शन जो है India is larger than any other democracy in the world, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि दो चीज़ों को हमने कंपेयर कर दिया, इंडिया को अलग से और पूरी दुनिया को अलग से। एरर देखना है, he tried to open the lock by a wrong key. क्या बाय कभी भी किसी मटेरियल के लिए आ सकता है? नहीं दोस्तों, विद आता है हमेशा कोई मटेरियल जिसका हम यूज़ करते हैं। तो की जो है एक मटेरियल टाइप है, तो बाय अ रॉन्ग की नहीं, with a wrong key. A room in a public building where outdoor clothes और लगेज मे बी लेफ्ट। जो दोस्तों कपड़े वगैरह होते हैं या फिर जो सूटकेस वगैरह होता है, अगर कोई पब्लिक बिल्डिंग है, हॉस्पिटल समझ लो, कभी भी जाना बड़े हॉस्पिटल में, वहाँ पे एक अलग से रूम होता है, वहाँ पे बिस्तरा रखा होता है, लोगों ने अपने कपड़े रखे होते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको हम क्लोक रूम बोलते हैं। तो बाकी डॉर्मिट्री क्या होती है, बरो क्या होता है, सेमेटोरियम क्या होता है, यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं। तो इन सभी चीज़ों को पढ़ो। और ये दोस्तों सब कुछ आपको कोर्स में अवेलेबल है। अगर आप अभी भी खुद को टाइम देना चाहते हैं, जो आपके पास टाइम बचा हुआ है, तो व्हाट्सएप ज़रूर कर लेना, कोर्स जरूर ज्वाइन कर लेना। बाकी एग्जाम्स के लिए भी काम आएगा, ज़रूरी नहीं है कि फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के लिए ही काम आएगा ये कोर्स। वीडियो कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं उसके लिए मैसेज कर लेना, स्टडी मटेरियल कोर्स चाहते हैं तो उसके लिए मैसेज कर लेना।
जब आप सिनोनिम्स एंटोनिम्स करोगे तो एक बात मेरी ध्यान से देख लेना, जब भी कोई वर्ड आएगा तो उसके सिनोनिम्स भी होंगे ऑप्शंस में और एंटोनिम्स भी होंगे। अगर एंटोनिम पूछा गया है, ऑपोजिट पूछा गया है, तो उसके ऑप्शंस भी देखना ध्यान से। ओरी क्या होता है? ओरी होता है टेढ़ा, जो सीधा ना हो। तो यहाँ पे दोस्तों क्रुक्ड भी दिया गया है एंड सो ऑन, तो इनको देख लेना, ये सिनोनिम्स हैं। लेकिन सिमेट्रिकल सीधा, तो ये इसका सही ऑपोजिट है, डी ऑप्शन सही होगा। और बाकी चार ऑप्शंस जब आते हैं तो एक तो आंसर होता है, बाकी तीन ऑप्शंस जो होते हैं उनके भी मीनिंग्स फाइंड आउट किया करो, आपकी वोकैब स्ट्रॉन्ग होगी। और वोकैब जो है चार या पांच क्वेश्चंस डायरेक्टली इनडायरेक्टली पूछे जाते हैं, तो जितनी वोकैब स्ट्रॉन्ग होगी फ़ायदा होगा। उसके बाद नेक्स्ट है, यहाँ आपको सिनोनिम फाइंड आउट करना है, best express the meaning. Fondness, fondness लगाव होता है, अगर आपको फॉन्डनेस है स्टडी से, इसका मतलब आपको लगाव है। तो कामनेस, असर्ट, क्लेम ये नहीं होंगे, एफिनिटी होगा, एफिनिटी का मतलब भी यही होता है, तो बी ऑप्शन। करेक्ट स्पेल्ट हमें देखना है। अकर्ड कैसे लिखा जाता है? अकर्ड मतलब होना, तो अकर्ड इस तरीके से लिखा जाता है, डबल सी होता है और डबल आर होता है, ये अच्छे से देख लेना, ये ऑप्शन सही है। उसके बाद हरास जो है इसको किस तरीके से लिखा जाता है? इसमें सिर्फ सिंगल आर होता है दोस्तों और डबल एस होता है, तो सिंगल आर और डबल एस सी ऑप्शन में है, C is right answer. Feminine यहाँ पे बैचलर का हमें फाइंड आउट करना है, तो बैचलर अगर कोई कुंवारा लड़का है तो उसके लिए जब हम फेमिनिन निकालेंगे, लिंग बदलेंगे तो स्पिंस्टर होगा, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है, इसमें हमें कोल्ट का फेमिनिन यानी कि जेंडर चेंज करना है। कोल्ट सबसे पहले होता क्या है ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। अगर कोई घोड़ा है वो छोटा है, घोड़ा इन द सेंस कि अगर मेल होगा तो भी और फीमेल होगा तो भी, तो जब छोटा होगा बच्चा होगा तो उसको कोल्ट बोलेंगे। और जब हम पता चलेगा हमें कि ये घोड़ा जो है ये फीमेल है, छोटा है, बच्चा है, तो उसको हम फिल्ली बोलेंगे। तो ये अच्छे से देख लेना, फिली जो है घोड़े का छोटा बच्चा फीमेल और घोड़े का छोटा बच्चा मेल जो होगा कोल्ट। रीजनिंग आ गई, अब इंग्लिश का देखना कहाँ कहाँ आप वीक हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट्स आपके अच्छे हैं और कौन कौन से नहीं। अब ये जो रीजनिंग है, रीजनिंग बहुत कम क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं फॉरेस्ट गार्ड में और मैथमेटिक्स, और ये दोनों मिक्स होते हैं रीजनिंग और मैथमेटिक्स। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह लाना है आपको कोई ना कोई यहाँ पे word. Railway station, station master, station master manage करता है रेलवे स्टेशन को और स्कूल को मैनेज करता है principal. D is right answer.
क्वेश्चन मार्क जो है यहाँ पे आपको इस सीरीज़ को पूरा करना है। 60 प्लस ट्वेंटी एट्टी बन रहे हैं, 80 प्लस फिफ्टीन नाइन्टी फाइव बन रहे हैं, 95 प्लस टेन वन हंड्रेड फाइव बन रहे हैं, वन हंड्रेड फाइव प्लस फाइव कितने बनेंगे, वन हंड्रेड टेन बनेंगे, यानी कि बी ऑप्शन सही है। कोपियस जो है इसको लिखा जा रहा है इस लैंग्वेज में, जेनरस जो है उसको इस लैंग्वेज में लिखा जा रहा है। तो पीजन लिखना है आपको, तो यहाँ से पी उठाओ, ये पी है, आई कहाँ से उठाना है, यहाँ पे आई है, जी कहाँ से उठाना है, यहाँ पे जी है, ई कहाँ से उठाना है, ये ई दिया गया है, ओ कहाँ से उठाना है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, और एन कहाँ से उठाना है, तो एन आपको यहाँ मिल रहा है। तो कुल मिला के अब आपको पीजन लिखना है, तो आप लिख पी का और आई और जी ई और ई ओ एन का बन जाएगा four five one six three seven. तो इसको सोल्व करके ज़रूर देखना कैसे कैसे किया है। Introducing a girl, Ankit says. Ankit जो है किसी एक लड़की को, फीमेल को इंट्रोड्यूस कर रहा है। She is the sister of the son of my mother's sister. मेरी माँ की बहन की लड़के की बहन है, कोई भी जो सामने फीमेल है तो ऑब्वियसली वो उसकी कज़न हो रही है, तो डी ऑप्शन सही है। अब दोस्तों कुछ एक मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस हैं, मैं क्या करूँगा, क्वेश्चंस आपको यहाँ पे शो करूँगा और फिर आंसर शो करूँगा, आपको सोल्व करने हैं। और फिर कोई भी प्रॉब्लम आएगी आपको इन क्वेश्चंस में सोल्व करने की तो आप मैसेज कर देना हमें, जो हमारे मैथमेटिक्स टीचर्स हैं वो सोल्व करके आपको देंगे ये क्वेश्चंस। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट खींच लो, और इसका आंसर जो है 95 होगा, सोल्व करके ज़रूर देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है एवरेज से रिलेटेड और इसका आंसर है 41, तो इसको सोल्व करके देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने और आंसर है इसका 20। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने और इसका जो आंसर होगा वो होगा ट्वेल्व रेशो सेवन। हालांकि पीडीएफ फाइल जो है उसमें ये आपको मिल जाएंगे मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस। पीडीएफ फाइल के लिए मैसेज जरूर कर लेना, यहाँ पे नंबर दिया गया है, तो पीडीएफ फाइल्स के थ्रू ही आप सोल्व कर लेना, आपको स्क्रीनशॉट लेने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर सी है, यानी कि tan forty five degree plus A. Next question, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर होगा एक सौ सड़सठ दशमलव एक पाँच सेंटीमीटर घन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये दोस्तों जीके वगैरह साइंस वगैरह क्वेश्चंस हैं। Which of the following is not an example of convex mirror. Convex mirror जो है आप सभी को पता होगा, इसका इस्तेमाल जो होता है वो रियर व्यू के लिए जो व्हीकल्स होते हैं वहाँ पे भी होता है। तो जो साइड मिरर होता है कार का वो भी होता है। जो चम्मच वगैरह है टेढ़ा हो जाता है जब चम्मच, सपोज करो ये चम्मच है इस तरह से, तो यहाँ जो इमेज दिखेगी वो भी कन्वेक्स मिरर ही होगा। और जो डेंटिस्ट के पास जो शीशा होता है वो भी कैसा होता है, कन्वेक्स होता है वो भी। ऑटोमोबाइल हेडलाइट्स जो हैं ये नहीं होंगी, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, कन्वेक्स मिरर नहीं होता ये। ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है। First census of India was held in 1871, who was the viceroy of India in 1871? तो कौन था दोस्तों? लॉर्ड मेयो। और लॉर्ड कर्जन जो बंगाल विभाजन है उसके लिए फेमस हैं। Lord Canning first viceroy of India and last governor general of British India. Lord Lawrence जो है इनके टाइम में शिमला जो है ग्रीष्मकालीन राजधानी बनी थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और टफ हो सकता है थोड़ा सा आपके लिए। धनुर्वेदा जिसको आर्चरी बोलते हैं इंग्लिश में, इसका संबंध जो है किस वेद से है? धनुष जो इस्तेमाल होते थे पुराने समय में, राजाओं महाराजाओं के समय में, वो यजुर्वेद जो है वहाँ से हमें ये कंसेप्ट मिला है, तो सी ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से किसने दीन इलाही धर्म को प्रतिपादित किया? दीन इलाही का मतलब था कि कोई भी धर्म जो है उन सभी को एक मिक्स करके अलग से धर्म बनाया गया, मतलब जो टॉलरेंस होती है, धर्म निरपेक्षता है, उसका एक उदाहरण था ये, और अकबर के टाइम में हुआ था। और बीरबल जो है फर्स्ट और लास्ट ऐसा व्यक्ति था जिसने इस धर्म को अपनाया था। इजराइल की जो करेंसी है वो क्या है? तो ये है दोस्तों शेकल। आप सभी को कमेंट करके ये बताना है इजराइल जो है उसकी कैपिटल क्या है, राजधानी क्या है इजराइल की। बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है इंडिया के लिए। आइसोटोप्स जो होते हैं इनका सेम क्या क्या होता है? इनका सेम होते हैं हमेशा प्रोटॉन, लेकिन दोस्तों इनका नंबर जो है ये अलग होता है, समस्थानिक। तो इस तरीके से देखो इसका ए ऑप्शन सही है। जो न्यूट्रॉन्स हैं ये अलग होंगे और जो प्रोटॉन्स हैं वो सेम होंगे, तो इसलिए एक साथ ही रखे जाते हैं ये आइसोटोप्स जो होते हैं समस्थानिक।
भारत में संविधान का कौन सा अनुच्छेद समानता के अधिकार की गारंटी देता है? समानता जो है दोस्तों ये हमेशा कहाँ पे आती है? ये अनुच्छेद 16 में आती है। जो अनुच्छेद 16 है दोस्तों, अगर पब्लिक कोई भी जॉब है या फिर अपॉर्चुनिटी है उसमें समानता है, लेकिन जो असल में समानता है वो अनुच्छेद 14 में है। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप बहुत बड़े इंसान हैं, बहुत अमीर हैं तो भी बराबर हैं भारत में, और अगर आप गरीब हैं तो भी आप बराबर हैं। तो असल में सी ऑप्शन इसका सही होगा। Each member in Rajya Sabha is elected for a term of how many years. अगर कोई राज्यसभा में चुना गया एक कोई सदस्य तो छः सालों तक उसको बाहर नहीं निकाला जा सकता, और हर दो सालों के बाद कुछ एक प्रतिशत जो हैं सदस्य वो रिटायर किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे छः साल आपको याद रखना है, ये टेन्योर है। स्लैक्ड लाइम जो है इसका केमिकल नेम पूछा गया, रासायनिक नाम पूछा गया है, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, सी ऑप्शन इसका सही है। लेड सल्फेट का केमिकल फॉर्मूला पूछा गया है तो आपको याद रखना है यह होगा P B S O four, यानी कि लेड पी बी लेड और सल्फेट मतलब S O four. The metal use to recover copper from a solution of copper sulphate is, copper sulphate का सोल्यूशन होगा तो उसमें से कॉपर को रिकवर करना है। तांबा सल्फेट के घोल से तांबा ठीक करने के लिए कौन सी धातु इस्तेमाल होती है? तो ये होती है दोस्तों एफ ई यानी कि आयरन, डी ऑप्शन सही है। Most commonly used bleaching agent, bleaching agent जो है सबसे अधिक इस्तेमाल होता है सोडियम क्लोराइड, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, N A C L two, D option. Snow leopard जो है बर्फीला तेंदुआ हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु है, तो ये किस राष्ट्रीय उद्यान में हमें देखने को मिलता है, नेशनल पार्क में? तो ये ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो है कुल्लू, वहाँ पे देखने को मिलता है, बी ऑप्शन सही है। और काजीरंगा एक सींग वाला गैंडा काफ़ी फेमस है। Main energy source for the environment is, environment की जब हम बात करते हैं, जो पर्यावरण है उसके लिए जब ऊर्जा ऊर्जा की बात करते हैं तो वो ऑब्वियसली सूर्य है, सूर्य यानी कि सोलर एनर्जी, तो ए ऑप्शन सही है। Forest which occur in low rainfall area, जहां दोस्तों कम वर्षा होती है वहां पे पत्ते जो हैं पेड़ों के ये झड़ जाते हैं जब गर्मी आती है, क्योंकि पत्तियां जो हैं ये ज़्यादा पानी जो है इनकी ज़रूरत होती है, लेकिन जब पानी कम हो जाता है तो ये पेड़ पत्तियां गिरा देते हैं और पानी कम इस्तेमाल करते हैं, तो ओबियसली ये डेसिडियस फॉरेस्ट होते हैं, पर्णपाती वन होते हैं। और एवरग्रीन फॉरेस्ट आपको अंडमान निकोबार वेस्टर्न घाट्स में देखने को मिलते हैं। शंकुधारी वन हिमालय के आसपास देखने को मिलते हैं, जैसे चीड़ का वृक्ष हो गया, देवदार हो गया।
और कंटीले पौधे आपको रेगिस्तान में मिलते हैं राजस्थान साइड। दोस्तों कांगड़ा और भरमौर, भरमौर चंबा में है, इन दोनों स्थानों को जो दर्रा जोड़ता है उसको इंद्रहार दर्रा बोलते हैं। बाकी दर्रों को भी पढ़ के जाओ कि साच दर्रा जो है, तामसर दर्रा जो है, कलीचो दर्रा जो है कहाँ पे है। और एच पी जी के का कोर्स आप स्पेशली ज्वाइन करना चाहो, कितना भी बड़ा एग्जाम हो हिमाचल का कवर हो जाएगा, तो व्हाट्सएप जरूर कर लेना। अगर वीडियो कोर्स चाहिए एच पी जी के का तो मैसेज कर लेना, अगर मॉक टेस्ट, टेस्ट सीरीज चाहिए, स्टडी मटेरियल चाहिए तो ज़रूर मैसेज कर लेना। धामी फायरिंग ट्रेजेडी जो है कहाँ पे हुई थी और कब हुई थी? तो धामी फायरिंग ट्रेजेडी जो है ये 1939 में हमें देखने को मिली थी, लेकिन एग्जैक्ट डेट जो है ये 16 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस है। भागमल सोठा जो है उनकी गिरफ्तारी जब हुई, राणा दिलीप वहाँ के हैं धामी के, तो उन्होंने जब अरेस्ट करने का वारंट दे दिया तो गोलियां चल गई वहाँ पे, क्योंकि लोग काफ़ी इकट्ठा हो गए और राजा ने सैनिकों को बोला कि गोलियां चला दो एंड सो ऑन, तो ये सब कुछ हुआ था। मोहम्मद तुगलक ने कांगड़ा को इन्वेड कब किया था? तो ये दोस्तों 1330 के दशक में किया था, तो ऑब्वियसली 1337 होगा। और मोहम्मद बिन तुगलक का जो आगे फिरोज शाह तुगलक था उसने 1365 के आसपास प्लंडर किया था। World wild fund for nature India के लिए इसको कब एस्टेब्लिश किया गया था? तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर में एस्टेब्लिश हुआ था, तो बी ऑप्शन। और ये लास्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आपको कमेंट करके खुद बताना है। Which year wild life protection act was implemented in India? तो कमेंट करके बताना। और टेस्ट सीरीज अगर परचेज करनी हो तो व्हाट्सएप जरूर कर लेना, अगर कोर्स परचेज करना हो तो व्हाट्सएप जरूर कर लेना। शेयर करना जरूर अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि इस तरह का वीडियो ये फर्स्ट है हिमाचल प्रदेश के जो भी एजुकेशन चैनल्स हैं। और बहुत अच्छी तरह मैंने आपको बताया है कि कैसे कैसे एनालाइज करना है खुद को, हर एक सब्जेक्ट देखो कहाँ कहाँ वीक हैं, कहाँ कहाँ स्ट्रॉन्ग हैं। और पीडीएफ फाइल भी आपको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी, तो यहाँ पे मैसेज जरूर कर लेना। जय हिंद, जय हिमाचल।